जादा साइबर क्रेम चल रहे हैं अपने साइबर क्रेम बोलने का ज्यादा हो गया और जो भी है ओटीपी फ्रॉट्स हो रहे हैं और लोन अप फ्रॉट्स हो रहे हैं अपने जो लोग है क्या है लोगो लोन आप बोलके एक आप है उसमें क्या है जो आप जितना भी पैसा पूछते हैं हम लोगो बागी के हिसाब में दे देते बोलके वो लोन आपको डाउनलोड कराने के लिए मजबूर कर देते यह जो नार्मल पीपल है लोगा क्या करते उसम पुरे एकसेस ले लेके जब यह लोग पैसे वापस बने पर भी एक्सरा एमॉंट देने के लिए धिमांड करते हुए जब यह लोग एक्स प्रोण नहीं देते ना तो क्या करते जो फोटोस रहते हैं फुटोस को मार्फिंग कर देंके लोग ब्लाग मेल करने शिर्व कर दें अगर आप एमट ने दिये तो आपके जो भी रिलेटिव से आपके जो फ्रेंड्स है यह सोब लोगा में सेर्क्लेक कर देते बोलके लोगों को ब्लाकमेल करने का आज कल का एक ट्रेंड है ज्यादा से ज्यादा चल रहा तो अपने रेंग बजार पॉलिस टेशन के तरफ से हम लोगा में के घुजारिश है कि कोई भी लोन्या प्लोन्यापकी कोई भी लिंक का गई या फिर कोई भी ओटिपी बोले वलके कुछ भी लिंक्स होने दो अगर कुछ भी आके तो फॉरण उसको नजर अंदाज कर देना चाहिए क्या है बोले तो आपन जो भी OTP बोल देते जितना भी amount अपने account में रहते ना फोरन क्या होता कट हो जाता और क्या है वो वापस आने के chances बहुत कम रहते 99% cases में क्या है जो amount चले जाने पर 24 hours के बाद आपन रियलाइज होके क्या करते वो complaint देने के लिए आ जाते तो क्या है ज बोलके फारण 1930, 1930 साइबर पोर्टल का नेंबर है, 1930 नेंबर पे फोन लगा दे के complaint राइस कर देने से वितिन 24 hours में अगर अपन ए 1930 को कुछ भी complaint राइस कर देते तो अपना amount जो भी cut होके है वो hold होने के chances रहते, तो क्या है पब्लिक को हमारे जो रेन बजर पोलिस टेशन के तरफ से जो advice है क्या है बोले तो आप alert रहना चाहिए कोई भी जो लिंक्स unknown लिंक्स आते उसको click नहीं करना और जो भी OTP के बतावल के कोई भी bank से phone करके, कोई भी ATM से बात करके, Google पे से हम लोग बात कर रहे हैं, आपका जो OTP बताईए बोलके, अगर कोई भी पूचे तो उसको ignore कर देना जाहिए, कोई भी अपना OTP शेर नहीं करना